तो दोस्तों, welcome back to our channel. आज के वीडियो का हमारा जो टॉपिक रहने वाला है उसमें हम बात करने वाले हैं HTET Admit Card के बारे में। तो आपको जानकर ये बहुत खुशी होगी कि एच टेट का एग्ज़ाम जो होने वाला है आने वाले दो या तीन जनवरी 2021 को, तो उसके एडमिट कार्ड रिलीज हो चुके हैं, उसके एडमिट कार्ड ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। चाहे वो लेवल वन है, लेवल टू है या लेवल थ्री है, इन सभी कैंडिडेट्स के एडमिट कार्ड अब आप डाउनलोड कर सकते हैं। जिस भी पेपर के लिए आपने अप्लाई किया था, लेवल वन के लिए, लेवल टू के लिए, लेवल थ्री के लिए, तो आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि कैसे आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस जानकारी को जानने के लिए तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। ये देखिए, सबसे पहले हमें हरियाणा की जो ऑफिशियल वेबसाइट है एच टेट के रिगार्डिंग, यानी कि हरियाणा टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट के रिगार्डिंग जो ऑफिशियल वेबसाइट है, इसको ओपन करना होगा। इसका यू आर एल एड्रेस आप देख सकते हैं W W W dot Haryana TET dot in, Haryana T E T dot in है। तो इस वेबसाइट को आपको ओपन करना है, जो कि आप अपने मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप या कंप्यूटर में कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने नज़र आएगा। तो इस इंटरफेस में सबसे पहले क्या है कि ज-, जैसे आप इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे की तरफ आएंगे, तो सबसे फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन या लॉगिन का ऑप्शन है। ये जो रजिस्ट्रेशन या लॉगिन है ये कैंडिडेट के लिए है। नीचे वाला जो एडमिन लॉगिन है ये एडमिनिस्ट्रेशन, अ, के लिए है। तो हमें फर्स्ट वाले पे यहाँ पे क्लिक करना है। तो फर्स्ट वाले पे मैं क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, जैसे ही हमने इस पर क्लिक किया तो ये नेक्स्ट विंडो यहाँ पे ओपन हो जाती है। नेक्स्ट विंडो में क्या है कि आपसे आपका जो है रजिस्ट्रेशन नंबर पूछा जाएगा, उसके बाद पासवर्ड आपको यहाँ पे एंटर करना होगा, उसके बाद है यहाँ पे कैप्चा कोड दिया हुआ है जो कि आपको एंटर करना होगा। ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर है और पासवर्ड है, ये वो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड है जो कि जब आपने फॉर्म फिल किया था तो उस टाइम आपके मोबाइल पे एक मैसेज आया होगा जिसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी है और पासवर्ड भी है। तो ये दोनों चीज़ें यहाँ पे आपको एंटर करनी है। उसके बाद तीसरी जो लाइन है उसमें आपको कैप्चा कोड एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे जो बिल्कुल राइट साइड में बिल्कुल बॉटम में एक साइन इन का बटन यहाँ पे आपको दिखाई देगा ब्लू कलर का, तो इस बटन पे आपको क्लिक करना है। तो ये मैं अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। उसके बाद हम जो है कैप्चा कोड एंटर करेंगे, उसके बाद हम साइन इन के ऑप्शंस पे यहाँ पे क्लिक करेंगे।
ये देखिए, ये मैंने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे कैप्चा कोड एंटर कर देता हूँ सिक्स ज़ीरो सेवन फोर। ये मैंने कैप-, कैप्चा कोड यहाँ पे एंटर कर दिया है। उसके बाद साइन इन के ऑप्शंस में मैं क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही हम यहाँ पे साइन इन के ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो पर्सनल डिटेल्स है यहाँ पे आपके, अ, नेक्स्ट विंडो ओपन हो जाएगी और उसमें आपकी जितनी भी पर्सनल डिटेल्स है वो आपके यहाँ पे आ जाएंगी, जैसे कि रजिस्ट्रेशन नंबर है, नेम है, फादर नेम है, मदर नेम है, उसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ है, उसके बाद आपने किस लेवल के लिए अप्लाई किया हुआ है वो भी आपको यहाँ पे दिखाई देगा और आपका एड्रेस है वो भी आपको दिखाई देगा। लेकिन ये जो विंडो यहाँ पे रहने वाली है इसमें आपको एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने का लिंक कहीं भी दिखाई नहीं देगा। तो एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे ये जो विंडो है इसके बिल्कुल लेफ़्ट टॉप कॉर्नर पे आपको देखना होगा, तीन लाइनें आपको यहाँ पे दिखाई देंगी। तो इन तीन लाइनों के ऊपर आपको क्लिक करना है। मैं क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे आप ये क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे डैशबोर्ड है, डैशबोर्ड में कैंडिडेट्स का फ़ोटो यहाँ पे होगा। कैंडिडेट्स के फ़ोटो के नीचे यहाँ पे कुछ स्टेप्स आपको दिखाई देंगे, जैसे कि रजिस्ट्रेशन है, अपलोड इमेज है, मेक पेमेंट है, प्रिंट एप्लीकेशन है। तो ये सारे स्टेप्स दिखाई देंगे। प्रिंट एप्लीकेशन के नीचे आपको जो है एक एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने का ऑप्शंस भी यहाँ पे दिखाई देने वाला है, जो कि मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये जो, जो स्टेप्स दिए हुए हैं, रजिस्ट्रेशन है, अपलोड इमेज है, मेक पेमेंट है, प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म है, इसके नीचे आपको एडमिट कार्ड का यहाँ पे ऑप्शंस दिखाई देगा। तो इस एडमिट कार्ड के ऑप्शंस पे आपको क्लिक करना है। मैं क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए, ये मैंने एडमिट कार्ड के ऑप्शंस पे क्लिक कर दिया है। तो ये आपका जो एडमिट कार्ड है ये आपको यहाँ पे शो करेगा, जिसमें सबसे पहली कॉपी होगी कैंडिडेट्स कॉपी। यहाँ पे आप board of school education Haryana Bhiwani HTET 2020 का एडमिट कार्ड है। ये रोल नंबर है, लेवल 3 है, पीजीटी है। उसके बाद फादर्स नेम, मदर्स नेम है, डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे, ये कैंडिडेट्स का फ़ोटो है यहाँ पे, आधार कार्ड नंबर। उसके बाद सेंटर, सेंटर आपका जहाँ पे सेंटर है वो है, सेंटर का कोड आप देख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद एग्जामिनेशन सेंटर का नेम आपको दिखाई देगा। उसका डेट एंड टाइम, जैसे कि टू दो जनवरी 2021 सैटरडे को आपका एग्ज़ाम है, three to five, five thirty P M, और एंट्री टाइम आपका रहने वाला है बारह पचास पी एम पर। एंट्री क्लोज हो जाएगी ढाई बजे शाम को, ठीक है, यानी ढाई बजे से पहले आपको वहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर में पहुँचना है। उसका बाद इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है यहाँ पे, एक बार आप जो, जो है इनको ज़रूर पढ़ लीजिएगा एग्ज़ाम में जाने से पहले, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दी गई हैं। हाँ, एक और इम्पोर्टेंट बात अब मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए, admit card should be printed in colour only, यानी कि कलर्ड ही आपको यहाँ पे लेके जाना है। Black and white print out will not be accepted, इस चीज़ का आपको खास ख्याल रखना है। तो यहाँ से आप इसको जो है प्रिंट आउट ले सकते हैं। प्रिंट के बटन पे यहाँ पे क्लिक करके अगर आप इसको as a PDF save करना चाहते हैं तो इसको सेव एज पीडीएफ भी आप इसको कर सकते हैं किसी भी नाम से आप आपके मोबाइल फ़ोन में जिस भी लोकेशन में आप इसको सेव करना चाहें तो आप कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में यही आपके साथ जो है इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी कि एच टेट के एडमिट कार्ड रिलीज हो चुके हैं। अगर आपको डाउनलोड करना है तो आप इस स्टेप्स को फॉलो करके डाउनलोड कर सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर ज़रूर करें और इस तरह की इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। कैसे ही नए वीडियो नए कंटेंट के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।